Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी के सेकंड राउंड, जो ऑल इंडिया का सेकंड राउंड था, उसमें vacant seat थी, वो स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी गई है। ये टोटल जो सीटें थी ऑल इंडिया के एमबीबीएस के लिए वो 5572 सीट्स थी। इन सीट्स में से जो वैकेंट रही हैं वो 1730 सीट्स एमबीबीएस की हैं। इसमें 367 सीट्स बीडीएस की हैं। तो ये टोटल एमबीबीएस और बीडीएस की जो वैकेंट सीटें हैं वो 2097 सीट्स वैकेंट हैं और ये स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी हैं। ये 32% सीट वैकेंट रही हैं इस बार ऑल इंडिया के सेकेंड राउंड में, और इन 32% सीट्स को ट्रांसफ़र किया है स्टेट में। तो आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं, एमसीसी की वेबसाइट पर इसमें state wise, college wise vacant seat डाली गई है। तो आपके स्टेट में कौन सी कॉलेज में कितनी vacant seat रही हैं, यानी कि आपके स्टेट को कितनी vacant seat ट्रांसफ़र हो रही हैं, आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं। इसमें नीचे उन कैंडिडेट की लिस्ट भी दे रखी है जिन्होंने राउंड वन और राउंड टू में ज्वाइन कर लिया है ऑलरेडी, वो फर्दर काउंसलिंग के लिए एलिजिबल नहीं है, उन कैंडिडेट की लिस्ट भी यहाँ दे रखी है, तो आप इसमें वो भी देख सकते हैं। तो इस बार जो रिवर्ट होके सीटें आई हैं वो 32% सीटें रिवर्ट होके आई हैं ऑल इंडिया से स्टेट को। जिन स्टेट की सीट ऑल इंडिया में थी उस कंसर्न्ड स्टेट को वापस कर दी है वैकेंट सीटें एमबीबीएस और बीडीएस के लिए। अब इन सीटों पर स्टेट के कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं, यानी कि स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी ही इन सीटों की काउंसलिंग करवाएगा। जो बाकी सीट्स हैं एमसीसी की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, एम्स, जिपमर और डीम्ड की, उस पर एमसीसी का मॉपअप राउंड होगा। तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी। इसकी वेबसाइट पर आपको लिस्ट और vacant seat मिल जाएंगी, कितने कितने कौन कौन से उसमें वैकेंट हैं ये आप इसमें देख सकते हैं। तो ये टोटल वैकेंट सीटें हैं। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।